नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. Dipawali 2021 kab hai और कैसे करेंगे पूजा, शुभ मुहूर्त क्या है? देखिए, दीपावली पर माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजन करने का विधान है और लक्ष्मी पूजा के लिए इस बार चार ग्रहों का एक ही राशि में होने से शुभ योग भी बन रहा है। इस बार दीपावली 4 नवंबर 2021 गुरुवार के दिन मनाई जाएगी। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि के दिन दीपावली मनाई जाती है और इसी दिन धन की देवी लक्ष्मी माँ और गणेश जी महाराज की विशेष पूजा भी की जाएगी। तो दीपावली का त्यौहार चूंकि इस बार 4 नवंबर को है और माँ लक्ष्मी गणेश जी की पूजन चार ग्रहों के शुभ संयोग में होगा तो दुर्लभ योग भी है और इस शुभ योग में पूजन करने से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा भी आप पर बरसेगी और अपने भक्तों पर वो कृपा बरसाएंगी। तो चार ग्रहों की जो युति बन रही है वो कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को है, तो ऐसे में विशेष पूजा अर्चना की जाएगी क्योंकि तुला राशि में सूर्य भी हैं, बुध भी आ रहे हैं और मंगल चंद्रमा भी इस दिन तुला राशि में ही रहेंगे। तो चार शुभ योगों का दुर्लभ योग है। तो तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं और माँ लक्ष्मी की पूजा से शुक्र ग्रह जो है वो शुभता बढ़ाएगा। और ज्योतिष शास्त्र में सुख को भौतिक सुख सुविधाओं, लग्जरी लाइफ और चीज़ों का कारक माना गया है। वहीं जो सूर्य हैं वो ग्रहों के राजा हैं और इनकी आराधना से सभी ग्रह उत्तम फल देते हैं। जो मंगल हैं वो ग्रहों के सेनापति हैं और जो बुध है वो ग्रहों के राजकुमार हैं। इसके साथ ही चंद्रमा जो मन का कारक है, तो सूर्य पिता और चंद्रमा को माता का कारक माना गया है, यानी भौतिक सुख सुविधा, माता पिता और बुद्धि सब एक साथ है। तो यकीनन इस बार की दीपावली भी खास है। तो दीपावली की पूजा की शुभ मुहूर्त क्या है? देखिए, 4 नवंबर 2021 की सुबह छह बजकर तीन मिनट से अमावस्या तिथि शुरू होगी और अमावस्या तिथि समाप्त होगी 5 नवंबर की सुबह दो बजकर चौवालीस मिनट पर। तो दीपावली लक्ष्मी पूजा शाम छह बजकर नौ मिनट से रात आठ बजकर बीस मिनट तक का जो वक्त है, लगभग एक घंटे पचपन मिनट का ये वक्त अच्छा है। इस समय आप पूजा कर सकते हैं, तमाम तरह के प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन देखिए, प्रदोष काल जो है शाम पाँच बजकर चौंतीस मिनट से रात आठ बजकर दस मिनट तक है और वृषभ लग्न जो है छः बजकर दस मिनट से शाम आठ बजकर छः मिनट तक है। अगर आप वृषभ लग्न में पूजा करना चाहते हैं तो इसी समय कीजिएगा। तो लक्ष्मी पूजा जो शुभ मुहूर्त में आप करते हैं तो ये विशेष शुभ होता है। स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें और माँ लक्ष्मी की पूजा करें। जितनी वस्तुएं आपने खरीदी है धनतेरस के दिन, तमाम वस्तुओं को एक एक करके मंत्र के साथ उनको अर्पित करें और अंत में आरती करें। फिर आप सब कोई प्रसाद ग्रहण करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।